जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको पाँच पॉइंट समझाऊँगा, जैसा कि आप पीछे बोर्ड पर देख रहे हैं, और इसी के रिगार्डिंग कुछ मैसेज हैं, कुछ नोटिफिकेशन है, वो भी मैं आपको साइड में दिखाऊँगा, वो भी आप चेक करेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश करूँगा, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि वेलफेयर से रिलेटेड जो नई नई जानकारी आती है वो आपको समझाई जाती है, आपको सही गाइड करा जाता है, तो इसके लिए आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं और pension से रिलेटेड जो प्रॉब्लम चलती है उसका भी सोल्यूशन किया जाता है। चलते हैं दोस्तों पहली इंफॉर्मेशन की तरफ। आज DA होगा कन्फर्म जनवरी 2024 से बढ़ने वाला। दोस्तों जैसा आपको बताया आज है
इकतीस जनवरी।
तो आपको आज शाम तक दिसंबर का कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का आंकड़ा मिल जाएगा और मैं अपने चैनल के माध्यम से कन्फर्म कर रहा हूं कि आपका DADR जनवरी 2024 से बढ़ने वाला 50% होगा दिसंबर के आंकड़े के अनुसार। मैं अपने चैनल के माध्यम से यह कन्फर्म कर रहा हूं आपको 100%। लेकिन भारत सरकार बाद में क्या अप्रूव करेगी उसका भी पता नहीं, लेकिन जो दिसंबर का आंकड़ा आएगा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का, उसमें आपका 50% DADR कन्फर्म होगा। ये मेरे चैनल के द्वारा भी पुष्टि की जाती है। 50% आपका कन्फर्म हो जाएगा जनवरी 2024 से बढ़ने वाला। बाद में भारत सरकार क्या डिक्लेयर करेगी वो बाद में देखा जाएगा। चलते हैं दोस्तों दूसरी इंफॉर्मेशन की तरफ। स्पर्श से जनवरी की pension मिलना शुरू हुई, मैसेज नहीं मिला लेकिन pension मिल रही है। दोस्तों आप अपना खाता चेक कर सकते हैं, काफी पेंशनर को जनवरी की pension मिलना स्टार्ट हो गई है, उनके खाते में आना स्टार्ट हो गया है। तो अगर आपको मैसेज नहीं मिला पहले pension क्रेडिट होने का, तब भी आपको pension मिलेगी और मिल रही होगी। अगर आपको मिल गई है तो आप नीचे comment करिए, अगर नहीं मिली तब भी आप comment करिए, ताकि पेंशनर को पता लग जाए कि उनकी अपनी अपनी pension आई या नहीं आई। लेकिन आज स्पर्श के द्वारा जनवरी की pension मिलना शुरू हो गई है, आप comment करके बताइए। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। कल है 1 फरवरी 2024, बजट पेश होगा और इस बजट का नाम है अंतरिम बजट। दोस्तों आपको क्या उम्मीदें हैं इस बजट से? जैसा मैंने आपको बताया ये एक अंतरिम बजट है, अंतरिम बजट पेश होगा तो इसमें ज्यादा कुछ घोषणाएँ नहीं होंगी, तो बिल्कुल संयम बनाए रखें, धैर्य बनाए रखें, ज्यादा कुछ घोषणाएँ नहीं होंगी क्योंकि ये अंतरिम बजट है। पूर्ण बजट तब लागू होगा जब नई सरकार आपको देखने को मिलेगी, चाहे कोई से भी वो सरकार हो, तब वो 24-25 के लिए पूर्ण बजट पेश करेगी। तो जो ये अंतरिम बजट पेश होगा ये कोई लंबा चौड़ा बजट नहीं होगा, ना ही उसमें अधिक घोषणाएँ होंगी। तो आपको कितने परसेंट उम्मीद है कि इस अंतरिम बजट में आपका कुछ भला होगा? आप भी नीचे comment करके बताइएगा।
तो दोस्तों, मैंने आपको बताया, ज्यादा उम्मीदें ना लगाएं इस बजट से। pension बढ़ाने को लेकर कोई चर्चा नहीं होगी। 18 महीने का जो डीआर का arrear है उसको देने पर कोई चर्चा नहीं होगी, ना ही कोई भत्ते अलाउंसेस वगैरह बढ़ेंगे। ये मैंने आपको पहले भी क्लियर कर दिया था, एक बार फिर से समझा रहा हूं। अंतरिम बजट में कोई ज्यादा बड़ी घोषणाएं नहीं होंगी, छोटी बहुत घोषणा देखने को मिल सकती है, लेकिन जो पेंशनर है वो ज्यादा उम्मीदें ना लगाए, ये बहुत कुछ मिल जाएगा, ऐसा नहीं है। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। आगे केंद्र में जो भी नई सरकार बनेगी वह वित्तीय वर्ष 24-25 का पूर्ण बजट पेश करेगी। जैसा मैंने आपको समझा दिया, ये एक अंतरिम बजट है, तो पूरा बजट आपको यहां पे देखने को नहीं मिलेगा। जो भी 24-25 के लिए पूर्ण बजट पेश करेगा वो करेगा एक नई सरकार। नई सरकार आपको पूर्ण बजट आगे पेश करेगी, तो इसलिए ज्यादा उम्मीद करना बेकार है इस अंतरिम बजट से। चलते हैं अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। 8th CPC का कोई ब्यौरा नहीं है केंद्र सरकार के पास। जी हां दोस्तों, अभी तक केंद्र सरकार के पास 8th CPC का कोई ब्यौरा नहीं है, कोई समरी नहीं है, कोई तैयारी नहीं है, और ना ही इस पे चर्चा इस बजट में होगी। जितने भी पे कमीशन है उसका एक अलग काम है, बजट से इसका कोई लेना देना नहीं है 8th CPC का, तो इसलिए अभी इसकी तैयारी भी नहीं है केंद्र सरकार की। तो बजट में इसकी कोई चर्चा नहीं होगी, ना ही अंतरिम बजट में, ना ही पूर्ण बजट में। जो ये अंतरिम बजट पेश होगा 1 फरवरी से, यहां पर भी 8th CPC पर कोई बात नहीं होगी और ना ही कोई आगे बात होगी पूर्ण बजट में। वो सिर्फ एक एस्टीमेट देंगे कि ये ये चीजें दी जाती हैं डिफेंस बजट को, pension के लिए, किसी और जगह, इन इन चीजों पर बजट पेश होगा और एस्टीमेट बताया जाएगा कि ये ये चीजें खर्च कहां होंगी। मैं पूर्ण बजट की बात कर रहा हूं, अंतरिम बजट में आपको कुछ ज्यादा देखने को नहीं मिलेगा, छोटी बहुत घोषणा देखने को मिल सकती है बस। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट थे जो मैंने आपको समझाए और आपके डाउट क्लियर करे और कुछ कंफर्म न्यूज भी दी। तो दोस्तों आपको मेरे चैनल से बिल्कुल सही जानकारी और 100% करेक्ट न्यूज मिलती है। आगे videos में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि आपका DA DR कौन सी तारीख को डिक्लेयर होगा। और दोस्तों ये मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि मैं भी सिविल डिपार्टमेंट में जॉब करता हूं, तो मेरे कुछ ऐसे सोर्सेज हैं जो आपको सही इंफॉर्मेशन देंगे। लेकिन इसके लिए आपको एक काम करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा मेरा चैनल सब्सक्राइब, वो इसलिए ताकि मेरे को भी संतुष्टि मिले। तो दोस्तों ये कुछ इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको दी है, तो ऐसी मैं इंफॉर्मेशन आपको देता रहूं, इसके लिए आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको सही इंफॉर्मेशन, आगे की इंफॉर्मेशन आपको मिल पाए टाइम पर। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं जिसका नाम है Rakshit Khanna. Thank you so much.